रही बात मेरे वीडियो बनाने की तो मुझे फर्क नहीं पढ़ रहा है बहन को नहीं पढ़ रहा है नहीं पर लेके देखो फिर समझ में आएगा कि मुझे एक लौता भाई था एक मावज मैं आपसे सवाल कर रहे हूं कि वीडियो सुथ करना भी मेरी मजबूरी सोनों नहीं सब्सक्राइब करके तो इसे यही फैदा होगा कि मैं जब भी कोई नया डेट दूंगी जब भी मेरा कोई नया वीडियो आएगा तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी तक जाएगा सो इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आज एक बार फिर से मैं अपने वाई से रिलेटेड कुछ बाते आप सभी से करनी जानी हूँ सबसे पहले तो मैं सौरी बोलना चाहूंगी कि आप सभी को बहुत वेट करना परा बहुत जादा कमनी बहुत जादा वेट करना परा और लास्ट मन्थ जब मैं बैंगलोर का वीडियो डाली थी तो उसमें भी बहुत सारे सवाल किये गए थे तो मुझे लगा कि इन सारे सवालों का जवाब देना बहुत जादा इंपोर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे लोग जो मेरे फॉलोवर्स है चाहे वो सबस्क्राइबर हो जो मुझे पसंद करते हैं मेरे सब्सक्राइबर परसमा surviving को बहुत मानते थे वो अनसन में जानना चाहते है कि ग्रुए क्या था? तो जो बाते रहे प्लीज आप उसे ध्यान से सुनिए एक एक चीज को तभी आप कोई कॉमेंट करना चाहे वो गलत हो या सही कॉमेंट हो पहले आप सारी चीजों को समझो सुनो अच्छे से उसके बाद ही आप कोई कॉमेंट करना प्लीज फर्स्ट सवाल मेरे सीघ्य किया गया कि आपका फाय मैरेट था या अन्मारेट था वो अन्मारेट था और उसका एज條 2 साल थाnewस्रा सवाल ये है कि आपका फाया क्या करte था। वो कोई जॉप करता था या फिर रो स paling जॉप करता था वह बैंग्लॉर्थ में स्टाड्य कर रा था कोई जॉब नहीं कर रहा था वह फैर वर्दी में घर इसका छुटी खतम होने वाला था खुली के बाद इस पर मार्च में 24 मार्च को ओली था रोली के बाद उसका शुटी खतम होने वाला था बट एग दिन अचानक सका ऐयर deta मैंशेय आता है कि चुटी कांसिल किया गया करव्य बैंगलॉट के जो भी ल को यहां पहर कोई जांच आने वाला था इसलिए चुटी कैंसिल किया गया था तो बिहार से 10 यह 11 बच्चे थे सारे बच्चों में से कुछ बच्चे बोड़े it कि नहीं हम सभाश और हम जांगे यह प्लैनिक्व उसका भी बिल्गूल भी मन नहीं था जाने का,ि पता नहीं उसके पास एक दिन si almost RA से इससोरी के फोन में, मेरे भाय को पॉल मेसे मिन एक मिन आता ह refill आता भी पुरूम स findenHow, मैं जन्य पता चली बहुत लेट बता चली कि उसके पास एकौत एक रूउ साथ यहाजसा नहीं होता इसारी चीजे कनफर्म मैं भी नहीं हूँ मुझे जितना पता है मैं बस आप सब्सक्राइब ही शेर कर रही हूं तो एक दिन उसके पास कॉल आता है जिस वजह से वह जाता है और घर से वो 11 मार्च को निकला था, 11, 12, 13, 13 को वो कॉलेज पहुँचा, 14, 15, 16, 17, 18, कॉलेज में सिर्फ वो पास दिन रहा, और 19 मार्च को अचानक से एक बज़े मेरे पास कॉल आता है, कि दी आपका भाई नहीं रहा है? तीसरा सवाल के दी आपको कैसे पदा चला कि आपका भाई नहीं है? आपके पास first call किसका आया था? ये सवाल भी मेरे से किया गया है, मेरे पास first call एक बज़े राइट आया था, उस time मैं अपने रूम पे थी, पटना में और अकेली थी रूम पे, सिर्प मैं और मेरे बेटा आ लूह करता था ऑग्रंग टाइम घ्रप तब में बांग समय इंत्ब आए या कि अगर वह बात करता था लॉब्जे तक तो लेट नाइट कॉल करता था अर मेरे से बल असका ज्यादा बात अलाइन होता था चाहे वो है पे उसका इने चैटिंग यो प्टी रॉत सब्सक्राइब तो मेरे से ज़्यादा उसका ओलेंग बात होता था तो मैं भी एक टाइम के लिए स्वाप्ड हो गई थी कि एक बज़े में आखिर सोलो का पॉल क्यों आया है तो अचानक से मेरे पास कॉल आता है और एक लेडिस स्टाफ की जो पॉलेंग के टीचर थी उनका पॉल था और मेर से बोलती है कि दीच सोलों नहीं रहा है तो उस टाइम मतलब ऐसा वह था ना मैं एक सेकंड के लिए लगा था कि पता नीए क्या सुन रहे है फिर ऐसा हुआ था जैसे ना कुछ सुन पार रहे है कुछ बोल पार मेरे साथ मैं अकेली थी रूपर मेरे साथ कोई और नहीं था उस टाइम में सिर्फ मेरा बेटा था और मैं उस टाइम घर के कामों में लगी हुई थी तो मुझे लगा कि नहीं साइधी मजाग कर रहा है और ऐसा हुआ था कि मैं डेट महीना सब कुछ उस टाइम बोल गई थी मुझे कुछ याद नहीं था वो सुनने के बाद वो कॉल पे है वो बोल रही है वो रो रही है बच्चे रो उसके फ्रेंड लोग रो रहे है सारा आवाज मतलब आ रहा है मेरे कानों में आ रहा है मैं सुन दे लेकिन फिर में मैं क्या कर रही थी कौन को होल पे रहके मैं अपने फोन में कैलेंडर चिक करने लगी थी कि सायद हो नहीं, यह मेरे साथ कोई मजाग है, मुझे लगा कहीं एक अप्रैल तो नहीं, फूल डे तो नहीं है, यह कोई मजाग तो नहीं है, मैं कैलेंडर चेक कर दिया लगी कि कौन सा महीना है, क्या डेट है, मैं बोली कि नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता है, तो वो बोली कि न मेरा भाई 10 नहीं सारे 10 11 बजे में ही सब कुछ खदम हो चुका था और एक बजे में हम लोग को यह बुला गया था कि अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है वह हॉस्पिटलाइज है वह एडमेट है उसके ट्रेटमेंट चल नहीं है आप लोग बस जितना जल्दी हो सकी उतना जल् अर्म लोग और आप और उसके लिए दया वहा राजा रोग के लिए ऐसे बात है हम उसे बहुत हैं कि हुरू का तुम बताओ सारी चीज़े क्लियर बताओ वह बोला कि तया मेरा बाई नहीं ताब हो सारे 10 सिक ज्यारन में सब भुछ मेरा खतम हो जुका था फिर भी मुझे यह बोला किया था कि अभी कुछ कहा नहीं जा सकता आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बैंगलोर आजाओ फिर वापस से मुझे उस लेडिल स्टाप से बात हुआ जो कॉलेज की मैं थी उनसे बात हुआ तो मैं उनको उस टाइल पर ये सवाल मैं उनसे की थी कि आपने कॉल मेरे पास क्यों किया है तो वह बोली कि दी सोनु ना हम लोग से कभी कभी स्टेयर करता था कि ममी पापा को कोई भी आप जब बातें होती है ना तो हम लोग हम तीनों हाई बैन मुझे बापा से जल्दी सेयर नहीं करते हैं विकाज मेरे मुझे बापा जब हाड़ पेस करते हैं उन्हें मतलब उन्हें बताना सही रहेगा वो चीजे साथ सभाग सकती है इतना बात हो मुझे बताई तो फिर मैंने डिसाइड किया कि नहीं अगर ऐसी बात है तो मुझे भी यह चीज़ पता है कि अगर अब ही तो सायद सही नहीं है यह सखी टाइम नहीं है मुझ तो मैंने यह डिसाइड कर दिया था कि मैं अभी नहीं बताऊंगी मुझे पता चला ठीक है मैं कुछ भी बहाना करके यहां से बैंगलॉड निकल जामगी बटोने मैं नहीं बताऊंगी फिर अचानक से मेरे पापा को कॉल आता है किसी को ममी के पास भी कोई टीचर ही कॉल करता है और मेरे पापा को साथ कुछ बच्चे थी बिहार के बहुत सारे बच्चे थी मेरे घर के आसपास के बहुत सारे बच्चे थी उन्हें से किसी बच्चे के सारे बच्चे की पैरेंट अभी सब थीक है पापा उसका त्रेट्मेंट चला है फोला सीट्वेशन ज़्यादा क्रेटिकल है ज़ो उसका वो ठीक हो जाँगा मैंने पापा साइवारे हैंने ये बहुत हुपत रहे हैं और मैं सबको सबसे पहले में मतलब यह चीजे नॉर्मल करना चाह रही थी कि बस पापा की हार्ट पर कुछ भी ना लगी मुझे पता है कि बहुत मुस्किल होता है और हाट दिसन के लिए यह बहुत बहुत मुस्किल है यह सारी चीजे अचानल से सुलह उसके बाद के हुआ मेरे मेरे से पूछ रहा कि ठीक है आब यह सोनू ठीक है न तो तुम में बात करा उसे teu वीडियो कॉल बात की वह हो हम बोले की हार चीक है मैं उनको पार-बार यह चीजे बोले आर उस टाइब में बहुत मुस्किन था बहुत मुस्किन था यह चीज एक तो नॉर्मल तरीके से बोलना पर फिर भी मैं अपने आप बहुत कंट्रोल कर रही थी कि नहीं मैं पापा को यह यकीन दिलाओ कि नहीं सारी चीज़ ठीक है मैं उनको बोले थे हैं मेरा वीडियो कॉल भी बात हुआ वह कैसा है वह ठीक है यह सारी चीजे मेरे पापा बोल ले थे फिर मैं पापा को यह तसलिय दी कि नहीं पापा ठीक है बट बहुत सारे बच्चे बिहार से थे जो मेरे खर के आगल बगल के तो यह चीजे चिपने वाली नहीं थी मैं कितने लोगों को यह बोलती कि आप मेर वालक से उसके पास बे-call गया वो रोते हुए उदर से घर पे आए और मतलब मेरी छोटी बैन को वो ली कि पापा कहा है, पापा कहा है और सब पापा को लेके डर रहे थे कि पता नहीं पापा ये चीज़ जब उनहीं सुने मिलेगा तो उनको क्या कैसा लगेगा पता नहीं व अब वढ़ात लेकिन कि जदी से clarity से आजाउ यहां पर और अपनी बड़े-वाले मामा वढ़ात आजाउ यहां पर तुंकि मुझे लगा था उस टाम Lum यहें बहुत बढ़े सपोर्टीव एब बहुत बड़ी हंबत है मेरी ऑर मैं पापा ?। यह नहीं पता था कि जो भी हो, जैसे भी हो, मैं हैंडल करोंगी, बड पापा को लेके नहीं जांगी तो एकदम तुरंथ मेरे बड़े पापा, मेरे मामा और मेरे ममी के मामा यह तीन लोग ड्राइवर के साथ आजाते हैं मेरे रूम पे तब तक मैं टिकट करा के रखती और फिर हम लोग निकल जाते हैं इवनिंग टाइम में आई तिंक 6 या 7 बजे के आसपास में हमारी फ्लाइट थी हम लोग वहां से निकलते हैं और वहां पहुंचते बहुंचते बैंगलोर एयरपोर्ट से कॉलेज के दूरी आई तिंक 50 या 60 किलोमेटर सम्थिंग था तो कॉ सब्सक्राइब में मेरा फाई आडमेट था तो उस टाइम मेरे भाई को मुझे नहीं दिखाया गया था कंटीनिव वहां घर पे सबीसे मेरी बात हो रही थी क्या कंडीशन कैसी है फिर पापा का सुनने में आए कि पापा का कंडीशन भी गटते जा रहा है तो मैं अपनी सि पहुची थी तब तक मैं बस बहुआ से यह प्रात्ना कर रहे थी कि जो मैं सुन रही हूं वह बस जूट हो भले लोग बोल रहें कि सुनू अपने ही रहा बट मैं इसे इसको नहीं एक्सप्ट कर रहे थी मेरा मन नहीं मानढ़ा था मैं बस इतना ही भागवाल से प्रे करते जा रहे थी कि नहीं जो चीजे मैं सुन नहीं हूँ जो मेरे पास फोटो आई है वो सारी चीजे जोटो बस मैं इतना ही प्रात्ना करते जा रहे थी और मैं तब तक यह चीजे एक्सेप्ट नहीं कर पाई थी जब तक मैं अपने भाई को नहीं देखी थी अपने नजर से जब वह इंसान जो हमारे साथ हस रहा था बोल रहा था कुछ टाइंग पहले जो नॉर्मली जैसे हम है वैसे है वह अचानक से ऐसा दिखता है ना वह आपको देख सकता है ना ही बोल सकता है और तो आपको एक्सेप्ट करना पर रहा है जो जहां से सब कतम होता है जहां से सब कुछ खतम होता है और वह वापस हमारी लाइफ में नहीं आ सकता वह सिचुएशन वह समय नहीं आ सकता जो पहले थी उसके साथ हम वह वह पन नहीं गुजार सकते जो पहले गुजार रहते उसके साथ में तो यह चीज़े बहुत मुश्किल होती है एक्सेप्ट करना जहां से सब कुछ खतम होता है ऐसा सिच्वेशन मेरे पास मेरे साथ था और एक चीज में इस वीडियो में क्लियर करना चाहती हूं जो लोगे बोलने तिक लिए कि आप में इतनी हिम्मत कहां से है थी कि आप अपना गार करना के विडियो यूद कर रही थी तो बहुत drie मेंस स्टाइल में गई थी मुझे कोई फर्क नहीं पर लाए था क्या फर्क पर रहा था नहीं पर रहा था इस इसको वया करना बहुत मुश्किल है इसको सब्दों में वया नहीं कर सकते हैं जो हमारे साथ हुई है न वो जिनके साथ बहुत सारे लोग ऐसे हैं मैं इस दुनिया में मतलब एक अकेले के बहुत सारे ऐसे लोग है जिनके साथ ऐसे हाथशा हुई है वो वक्तु भी समझ रहे मेरे सिच्वेशन को मेरे दर्द को समझ रहे जो लोग वीडियो बनाने पर सवाल उठाए थे बस इतना ही समझो कि मेरा बहुत बड़ा मजबूरी था उसके पीछे बहुत बड़ी रीजन थी जिसके लिए मुझे वो वीडियो बनाना पड़ा था और एक सवाल ये भी है कि आपका भाई मिन्स उसके साथ क्या वो बीमार था क्या वो बीमार नहीं था कुछ लोग ये भी बोलना है कि आपका भाई खुद किया मेरा भाई खुद भी नहीं किया उसके साथ बहुत गलत हुआ है ठीक है बहुत गलत हुआ है और जिसने भी किया ह है बहुत गलग किया है जिस तरीके से मेरा बहाई गया है जितना धर्द में गया है और जिस जितना हम तरफ और प्रेमेरी मां तरब रही है हम तरफ रहे हैं आ कि उसका § करेंगे जो लोग ये बोलते हैं ना कि आपका भाई खुद दिखिया है गलत आपका भाई खुद ऐसा स्टेप उठाया तो मैं उनसे बस इतना ही बोलूँगी ठीक है आप ये बाते बोल रहे हो तो एक बार ये बाते आप मेरे सामने आ कि मेरे फेस टू फेस बोल के दिखाओ अगर आप ये बात बोलते हो कि आपका भाई खुद गया मेरे भाई के बारे में कुछ नहीं जानते हो कम से कम इंसानियत का रिस्तर रखा जाए एक भले इमांदार इंसान लड़के के साथ मेरे भाई के साथ में इतना बरा दोका और गलत हुआ है इसका इंसाफ भगवान क करेंगे और जिसने भी किया है उसे परिणाम मिलेगा यह मैं लिखके देती हूं वाकि मेरा भाई खुद कुछ नहीं किया है इतना तो कन्फॉर्म है कि वह खुद कुछ क्यूं करेगा कोई इस्षू नहीं है जिसे परिवार वालों से कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी चीस की क कमी नहीं है वो क्यों करेगा और जो लोग बोल रहे हैं कि आपको इजाज परताल नहीं कर रहे हैं तो इसा नहीं है पुलिस इंवेस्टिकेशन भी चल रही है जो भी हुए हम लोगों ने देखा यहां पे बहुत सारे प्रूफ मिले हमें जो में प्रूफ है वो हमें अब सबसे बरा रिजन यह है वो बैंगलॉर है बिहार नहीं है हमारा बिहार होता तो में लिए प्लस पॉइंट था कि मैं सायदो उस मुकाम तक पहांच पाती जो आप लोग मेरे से बोल रहे हो या फिर मैं जो चाह रहे हूं मैं चाह के भी कुछ नहीं कर पा रहे हूं जो भी अब जो भी आप लोग ने बोला कि आप चाहर नहीं कर रही हूं आप कुछ जानने की कोशिस नहीं करें बट ऐसा नहीं हम तो कर रहे हैं बाकि जो उपर वाला का मर्जी होता है ना उसके आगे किसी का निप चलता है और हमारी यह बदकिस्मती है कि हम लोगों को यह सारी च चीज़े हैं अभी जो हमारे लाइफ में चल रही है बाकि सिच्वेशन तो बहुत जादा क्रेटिकल हो चुका है पहले की जैसा तो कुछ भी नहीं रहा हमारे लाइफ में और नहीं कभी हो सकता है क्योंकि वह एक बहुता भाई था एक मावाब के लिए वह एक लौता करें लिए कि बाड़ बने ह हो क्या थो अगर सबसे बड़ी में क्लिए उसके बाद मेरा भाई था उसके में एक और भाई दिये हैं यह भी तो नहीं हैं तो आप खुद ये सवाल आप मेरे से करते हो बट आज मैं आपसे सवाल कर रहे हूं कि मेरे जगा पे अगर आप लोग होते तो क्या करते क्या मैं जो कर रहे हूं अपने मापापा के लिए उन्हीं खुश रखने के लिए मतलब अपना वर्थ करना या फिर लाइट में आगे बढ़ना उन्हें ठीक रखने के लिए उन्हें खुश रखने के लिए मैं क्या गलत कर रहे अगर मैं कुछ गलत कर रहे हूं तो आप बता क्योंकि यह चीज़ें आप सब खुद भुखो भी समझ रहा है कि अगर पैरेंट्स के सामने से इसको लेकर कि हम दोनों बहड़ोंगे तो हमारे माव आप और तूटेंगे जो उनके साथ हुआ उससे कहीं जादा और तूटेंगे वो ना कि वो हिम्मत करेंगे ना ही वो सोङे तो अगर मैं उनके लिए ख suiv रही हूँ अपने में स्ट रॉंग बन रहे हूँ तो यह गलत यह सवाल मैं आप लोगों से कर रहे हूं का जवाब आप लोग मुझे देंगे अगर मेरी जगह आप लोग होते तो क्या करते हैं और रही बात मेरे वीडियो बनाने के तो बहुत सारे लोग को प्रॉब्लम हो रहा है इन चीजों से कुछ लोग को ये भी लग रहा है कि मुझे फर्क नहीं पर रहा है ये चीज़े कहना बहुत आ अगर इसको गहराई से सोच के देखो फिर समझ में आएगा कि फर्क नहीं पर रहा है एक बहन को नहीं पर रहा है इसको एक बार डिपली सोच के देखो अपने पे ले के देखो फिर समझ में आएगा कि मुझे फर्क पर रहा है या नहीं पर रहा है मेरे वीडियो बनाने प कब पर में कोई स्टाफ वोती मेरे पास कोई सरकारी जॉब होता तब भी कि अपना जॉब चोड़ दो घर में बैटो तो जैसे अगर हम जॉब नहीं सब्सक्राइब जॉब नहीं छोड़ सकते लाइग अप यहीं समझो कि यह मेरा एक काम है मेरा जॉब है जो मुझे ना चाहते हूँ भी करना पड़ता है क्योंकि यहां तक आने में जितना महनत मेरा है उतना ही मेरे भाइन का है मेरे हस्बन का है तो मैं इन चीजों को नहीं छोड़ सकती हूँ क्योंकि मेरे जो खाब है, मेरे जो मन्जिल है उसमें मेरे भाई का भी बहुत बड़ा एक खाब था कि दी तुम यहां तक जाओगी तुम अपने लाइफ में यह करो वो करो मैं जितना सोचती थे उससे ज़्यादा वो मेरे लिए सोचता था और जितना मेहनत मेरा है उतना ही मेरे भाई का भी है तो मैं इन चीजों को नहीं छोड़ सकती अब मेरे मा भी एक गॉर्मेंट टीचर है तो क्या वो अपने जोब को छोड़ देगी ठीक है वो जोब को छोड़ देगी तो फिर सोचो अगर वो जोब को छोड़ देती है तो उनका लाइफ कौन चलाएगा क्या हम चलाएगे आप चलाएगे कोई और कोई नहीं कर सकता है तो हमें लाइफ में आगे बढ़ने के लिए सबसे पहले तो हिम्मत बनाना होता है और मैं वही कर रही हूँ अपने फैमली के लिए अपने मापा के लिए अपने बहन के लिए खुद के लिए अपने छोटे से बैटी के लिए कर रही हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मेरे हम दोनों बेहनों के अलावा ना मेरे मावाप का कोई है ना मेरे मावाप के अलावा हम दोनों बेहनों का कोई है तो मुझे बस मुझे पता है मैं मुझे क्या करना मैं वही कर रहे हैं अगर मैं गलत करूं तो आप बताओ कि दिया वीडियो बना रहे हैं आप गलत करें आप मत बनाओं मेरी मां हमेशा रोते रहती है हमेशा वो जब भी यादा तर वो रोती है और उस टाइम पे मैं उनके सामने वो रो रही है मैं भी रो पाप का हम दोनों बहन के अलाबा अब कोई नहीं है उनकी हमत हम दोनों बहनों से हैं तो मैं क्या गलत कर रही हूँ आप लोग इसका जवाब दो कि आफिर मैं क्या गलत कर रही हूँ सबस्क्राइब्स मेरे लिए वह मेरा भाई था भाई का मतला आप सभी को वक्षू भी पता होगा वह मेरा भाई था मुझे कैसे फर्थ नहीं पर रहा है यह कहना बहुत आसान है इस चीज़ को सब्य मेरे कर सकती हूं मेरे लिए बहुत जैसे समया वीदर है हम दो दो बेरों के लिए मुझे बाते नहीं पर ता है कि पांसांब का बच्च्चा रो ता मुझे फर्क नहीं परेगा यह ना मुंकिन है रहता बस मैं यह नहीं करना चाहती हो कि मैं अपने मेरे मावाप के सामने कभी टू-टू मैं रोग मैं यह नहीं करना शाती हूं जो लोग मेरे पे सवाल करते हैं मेरे एक बेटी होने पे जो मन में आ रहा है जो मन में आ रहा है कह रहे हैं उंगली उठा रहा है मैं उनसे ही आ सवाल करती हूं अगर मैं खरी ना रहूं तो मेरे म कौन खरा होगा क्या मेरा भाई रिटार नाएगा या फिर उनका दूसरा बेटा कोई आएगा कौन खरा होगा इसका जवाब आप लोग मुझे दो जिस टाइम मैं बैंगलोर गई थी अपने भाई की बॉड़ी खुलाने में मुझे पता था कि मैं नहीं जादी तब ही आ जात सकती थी और बैंगलोर में खाट करके जास पी घर सकती थी मुझे पता मेरे बड़े पापा को में मामा वान को पताह 125 ही कंसी तरीके सविज्य सोलों को वहों से भी हाड लाइए मुझे क्या क्या करना पर आते यह चैज़ें सर्फ हम तीनों ही जान रहे जो वहां पता यह वहां पर रोती रहती छिलाती बूरते रहती तो क्या सारी चीज़े ठीक हो जाती सारी चीज़े ठीक क्या फैमिली God pirate मेरे फैमिली को कोई और संभाल लेता नहीं संभालता इस सिच्वेशन में मैं अगर हिम्मत करके खरी हूँ चुप हूँ अपने आसू को छीपा के अपने दर्द को छीपा के तो क्या मैं कोई गलत कर रही इसका जवाब मुझे आप लोग दो मैं इस वीडियो कर रहे ही पैंट I hope कि आप सबी मेरी बातों को समझ रहे हैं और आप कोई निगेटिव कॉमेंट्स नहीं करेंगे मुझे बस आप सबी से इतना ही रिक्वेस्ट है क्योंकि मेरी जो बाते थी मेरी जो फिलिंग्स थी वो मैंने आप सबी से सेर किया है बस मेरा आप से इतना ही रिक्वेस्ट है कि आप मेरी बातों को समझ रहे हैं